Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे Phosphorus Fertlizer में। अब आप कहोगे यार फर्टिलाइजर्स में फास्फोरस का क्या इंपॉर्टेंट काम है, जरा ये देखिए। प्लांट का डेवलपमेंट, इसका जो रूट सिस्टम है, जो स्टेम बन रहा है, फास्फोरस की यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी, यानी कि अर्ली स्टेजेस में बहुत इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट होती है फास्फोरस की। और अगर आप देखो जो मेन न्यूट्रिएंट्स आते हैं किसी भी प्लांट के लिए, उसमें एन, पी और के, यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और उसके बाद आपका पोटेशियम, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स, मैं कहूँगा बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स होते हैं। उसके बाद फिर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आते हैं, चाहे वो बोरोन हो, मैंगनीज हो, जिंक हो, ये सब माइक्रो न्यूट्रिएंट और भी कई सारे छोटे-छोटे न्यूट्रिएंट्स आपको देखने को मिलते हैं। उसके बेसिस पे प्लांट का ग्रोथ होता है, फिर उसी के बेसिस पे आगे आप Fertlizer. अब पहले के टाइम पे क्या होता था, अगर मैं बात करूं Fertlizer की, देखिए पहले के टाइम पे देखो ध्यान दो तो जो खाद होती थी, जो गोबर से रिलेटेड जो खाद बनाई जाती थी, उसमें सारी चीज़ें बिल्कुल पर्याप्त मात्रा में होती थी। उसके अलावा फिर और अच्छी, ये तो एक नॉर्मल भैंस के गाय के गोबर की खाद होती थी। उसके अलावा अगर आपको ज़बरदस्त नाइट्रोजन चाहिए तो जो बकरी की खाद होती है उस वो और बढ़िया, जैसे मिर्च के लिए यूज होती है, बहुत बेहतरीन क्वालिटी की होती है बकरी की खाद। अब आप कहोगे यार क्या बात करें, देखिए हम बचपन में जब काफ़ी चीज़ें जब मिर्च का के खेतों में बकरी की खाद देते थे तो अच्छा खासा प्रोडक्शन, ऑर्गेनिक चीज़ है वो, बकरी की खाद है, गाय भैंस का गोबर उससे बनाई हुई खाद, या फिर वर्मी कंपोस्ट जो आप देखते हो आज की डेट में केचुआ खाद। और बट धीरे धीरे ये चीज़ें अब विलुप्त होती नजर आएंगी, जैसे जैसे कम होती जाएंगी और प्रोडक्शन बढ़ाना है तो आप डायरेक्टली, जैसे आप खुद आज की डेट में डॉक्टर आपको क्या कहता है जी, विटामिन सी की कमी होगी, खा लो गोली, भाई ये वाला माइक्रो न्यूट्रिएंट कम हो गया, बी ट्वेल्व कम हो गया, भाई बी कॉम्प्लेक्स खा लो, है कि नहीं है। पहले आप सारी चीज़ें भोजन से लेते थे, आज आप देखते हो क्या होता है, मल्टीविटामिन की गोलियां ले लेते हो, प्रोटीन लेना डायरेक्टली, प्रोटीन का पाउडर ले लो, जो जिम वाले लोग होते हैं वो डब्बा ले लेते हैं, पूरा डब्बा कहते हैं उसको, देखिए प्रोटीन का पाउडर ले लेते हैं, प्रोटीन के शेक ले लेते हैं, है कि नहीं है। तो जिस चीज़ की कमी है वो सीधे ले रहे हैं। हमें ऐसा लगता है कि हाँ ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक, बट हम खुद भी चीज़ें कंज्यूम कर रहे हैं एज अ ह्यूमन बीइंग। आप देखोगे तो आप डायरेक्टली चीज़ें ले रहे हो, और वही चीज़ प्लांट्स को जैसे हम ले रहे हैं वैसा हम दे रहे हैं। प्लांट्स को भी हम सीधे सीधे आज की डेट में स्टार्टिंग में डीएपी देते हैं। अब आपको क्या डीएपी क्या है, डीएपी एक बहुत इंपॉर्टेंट खाद है जिसमें फास्फोरस और यानी कि डाई अमोनिया फॉस्फेट है, तो फास्फोरस वहाँ पे है। उसके बाद आप और एनपीके का वर्जन जिसमें पोटेशियम नाइट्रोजन ज़्यादा होता है, फिर माइक्रो न्यूट्रिएंट इन बिटवीन देते रहते हो। तो ये तो बन गया आजकल की डेट में फर्टिगेशन का सिस्टम। और जब भी खेती बाड़ी से जुड़ी हुई बातें आती है तो मुझे थोड़ा इंटरेस्टिंग लगती हैं चीज़ें, तो मैं आपके सामने शेयर करने की कोशिश करता हूँ। तो कभी ये मत समझिए अदरवाइज, क्योंकि हम जुड़े हुए हैं उस चीज़ों से।
और वहाँ पे जो नेचुरल चीज़ें पहले होती थी, है ना, आज की डेट में वो धीरे धीरे कम होती जा रही हैं और उसकी जगह ये सारे केमिकल्स ने ले लिया, चाहे वो Fertlizer की बात हो। Fertlizer का भी अगर आप देखो प्रॉपर प्रोसेस है, कोई भी आप खेती ले लो, हर किसी की उसमें रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है। किसी में पोटेशियम चाहिए आपको, <coughs> फ्रूटिंग के टाइम में पोटेशियम की ज़रूरत ज़्यादा होती है और बीच में आप देखोगे नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है, स्टार्टिंग के टाइम पे आपका Phosphorus की बहुत ज़रूरत होती है। तो इस तरीके से एक सिस्टम बनाया जाता है हर क्रॉप के बेसिस पे, हर प्लांट्स के बेसिस पे, और उसके बेसिस पे उसको फर्टिगेशन दिया जाता है ताकि आप बिल्कुल परफेक्ट और मैं कहूँगा हायर यील्ड की चीज़ें ले पाओ। और ये सारी चीज़ें देखते हुए एक स्टॉक दिखा था रामा फॉस्फेट। तो देखिए जैसे ही कोई स्टॉक नज़र आता है तो मैं आपको थोड़ा सा सराउंडिंग देने की कोशिश करता हूँ ताकि आप चीज़ें समझो। और एग्रीकल्चर के बारे में जैसा अभी हमने बात करी फर्टिगेशन, इसमें हमारा मेजर फोकस था Phosphorus की हमने बात करी, और एक खाद की भी बात कर ली डीएपी जो कि डायमोनिया फॉस्फेट होता है, उसमें दो अमोनिया होते हैं, बीच में फॉस्फेट के फॉस्फेट वाली चीज़ें होती है। और साथ के साथ हमने एनपीके की बात करी, एनपीके बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि आप सोचिए एनवायरनमेंट में इतना नाइट्रोजन है, ज़रा कमेंट के थ्रू आप बताओगे कितना एनवायरनमेंट में नाइट्रोजन है, कितना ऑक्सीजन है। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ही है कि नहीं है एनवायरनमेंट में, अगर आप देखोगे तो। तो वो इतना नाइट्रोजन है, और नाइट्रोजन हर किसी चीज़ का, चाहे हमारे लिए हो चाहे प्लांट्स के लिए हो, वो मेन इंपॉर्टेंट मटेरियल रहता है नाइट्रोजन। अब आपको अगर हमारे, हमारे लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, देखिए ज़रा देखोगे जब आप प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, तो कॉन्स्टिट्यूएंट्स वही सारी चीज़ें मिलके बना रही है, और बाद में मिट्टी में ही मिल जाना है, तो मिट्टी में वही सारी खादें, ये सब कुछ मिट्टी में चीज़ें हैं, आप देखोगे नाइट्रोजन, Phosphorus, पोटेशियम, सारा कुछ, कैल्शियम, और कैल्शियम की भी बात आती है तो कैल्शियम भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रामा फॉस्फेट का जिक्र आ रहा था तो कुछ जिक्र डिटेल ये शेयर किया गया। एक छोटा सा स्टॉक है रामा फॉस्फेट, जहाँ पे हम Fertlizer के बारे में बात कर रहे हैं। Phosphate, Rama phosphate limited, fertilizer, sulphuric acid, micronutrient, soya oil, ये इसका काम है। पिछले कुछ टाइम में अगर आप इसको देखो, देखिए यहाँ पे ये कुछ काम कर रहा था, जैसे फॉस्फोजिप्सम के ऊपर काम कर रहा था, एसएसबी फोर्टिफाइड, जिंक, बोरोन और मैग्नीशियम, ये माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं। देखिए Phosphorus तो इंपॉर्टेंट हो गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हो गए, इंपॉर्टेंट तो ये भी है, लेकिन ये कम कम अमाउंट में लगते हैं। देखिए और साथ के साथ यहाँ पे ये कुछ एक्सपेंशन कर रहा था चीज़ें, और इसके बारे में अगर आप देखोगे तो इसका जो प्रोडक्ट वाइज रिवेन्यू है, सिंगल, सिंगल सुपर फॉस्फेट, आप देखो ना सिंगल सुपर फॉस्फेट जो कि बहत्तर परसेंट का है, सल्फ्यूरिक एसिड ओलियम ये देखिए, डिओलिएट केक देखिए, सॉल्वेंट इसमें, लेकिन मेजर जो काम इसका है वो है सिंगल सुपर फॉस्फेट, आप देख सकते हो। और कंपनी इसी के ऊपर काम कर रही है, साथ में कैपेक्स, जैसे मैंने आपको कहा कि कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर काम हो रहा है कि और सिंगल सुपर फॉस्फेट के ऊपर और ज़्यादा यहाँ पे क्वांटिटी प्रोड्यूस की जाए। लेकिन अब ये स्टॉक रडार में क्यों आया उसका कारण समझ लीजिए, क्योंकि इसने एक ज़बरदस्त रैली दी थी।
कोविड के टाइम पे ये बीस बाईस रुपये तक गिर गया था। उसके बाद एक बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की इसने रैली दी थी, बहुत ही बेहतरीन। आप खुद सोचिए कोई स्टॉक अगर इस लो से, अगर आप लो देखो यहाँ पे, तो इसने कितना 2000% का गेन दिया था। मैं ये नहीं कहूँगा कि आपने इसको लो पे कैप्चर कर लिया कहीं पे, लेकिन अगर आप इसको तसल्ली से देखो जहाँ से वापसी हुई है इन लेवल्स पे कहीं पे इसने साइकिल स्टार्ट की होगी 60 के लेवल पे, तो देखिए बढ़िया रैली। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, अगर आप देखोगे तो धीरे धीरे इक्वल हाइज लेकिन डाइवर्जेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखिए इक्वल हाइज के साथ यहाँ पे देखने को मिला, देखिए डाइवर्जेंस, इसका मतलब जैसी ये कमर तोड़ेगा यहाँ पे देखिए, जैसी नीचे जाएगा उसके बाद ये पेन आपको देखने को मिला, और वो पेन आप देखिए अभी तक ये पेन ही है। उसके बाद एक और लो, लोअर हाई यहाँ पे देखने को मिला, फिर एक लोअर हाई यहाँ पे आपको देखने को मिला, ये देखिए ऊपर है लेकिन लोअर हाई, और फिर से अभी देख सकते हो एक डाइवर्जेंस हमें यहाँ देखने को मिला। इक्वल मैं डाइवर्जेंस नहीं कहूँगा इसको, बल्कि लो ही है ये, लेकिन उससे इंपॉर्टेंट इक्वल थोड़ा सा हल्का सा लोअर लो के साथ ये आपको अभी डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉक, अगर आपने इसको देखा समझा आप देखोगे तो ये देखिए क्लियरली। अब एक पॉजिटिविटी की उम्मीद यहाँ पे लगाएंगे। जैसे ये ऊपर गया बहुत जल्दी स्टॉक रडार में आया है, समझने के लिए कि हाँ ये मोमेंटम में है और 204 का ये प्राइस है। अब हम बात करेंगे रिस्क मैनेजमेंट की, क्योंकि ये अभी मोमेंटम गेन कर रहा है। तो मान लो मैं इसको 210 पे एंट्री ले रहा हूँ, ठीक है, दो सौ दस, two zero two one zero, और मेरा स्टॉप लॉस है यहाँ पे 150 का, क्योंकि इससे नीचे 150 का स्टॉप लॉस है। मुझे दिख रहा है भाई 60 पॉइंट का रिस्क है, मैं 6000 का रिस्क लेना चाहता हूँ, तब मैं कितना शेयर खरीदूंगा? सीधे सीधे 100 शेयर, अदरवाइज 3000 का रिस्क 50 शेयर, तो उसके हिसाब से कम होता रहेगा। और अगर ये यहाँ से 200 से ऊपर जाता है और अपने इंटेंडेड टारगेटेड जोन को हिट करता है, यानी कि 500 जो कि आपको दिख रहा है यार 290-300 पॉइंट ऊपर है, है कि नहीं है, तो इस लॉस के साथ ये, लेकिन ये प्रोसेस किस तरीके से जाएगा, अगर यहाँ पे जाने की कोशिश करता है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन देख रहे हो, रिस्क, रिस्क को समझना इंपॉर्टेंट है। देखिए मार्केट में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है रिस्क मैनेजमेंट। मैं डेली टाइम फ्रेम पे भी आपको लेके जाऊंगा, छोटा सा स्टॉक जरूर है, देखिए एक पॉजिटिव साइकिल की स्टार्टिंग होते हुए, तो ये स्टॉक बहुत इंपॉर्टेंट अभी के टाइम के हिसाब से, अभी के सिचुएशन के हिसाब से। और साथ के साथ अगर लोज देखो, ये लो पॉइंट था, उसके बाद एक लो और लोअर लो इसने बनाया है। अब आप क्लियरली आपको देखने को मिल रहा होगा ये लो पॉइंट और अभी का लोअर लो पॉइंट। अगर आप थोड़ा सा छोटा करके इसको देखोगे, अब आप देखोगे आपको दिखेगा कि हाँ ये डाइवर्जेंस है। क्या डाइवर्जेंस है, ये देखिए ये डाइवर्जेंस है, इसके बारे में लोअर लो डाइवर्जेंस, अब मोमेंटम। तो काफी इंपॉर्टेंट ये स्टॉक आने वाले टाइम पे। Super phosphate, single super phosphate यानी कि जड़, जड़ों के लिए, हम जड़ वाले लोग हैं तो फास्फोरस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जड़ों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, रूट सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट। उसके बाद थोड़ा सा स्टेम भी ये बनाता है, लेकिन जैसे ही ऊपर जाने लग जाएगा तो फिर हम किसके ऊपर जाएंगे, नाइट्रोजन के लिए जाएंगे, पोटेशियम के लिए जाएंगे। नाइट्रोजन साथ में डीएपी भी नाइट्रोजन हमको दे रहा है यहाँ पे। और ये रामा फॉस्फेट का हमने जिक्र किया, कुछ सीखने समझने की कोशिश करी और थोड़ा एग्रीकल्चर के बारे में बात हुई। कैसा लगा आपको वीडियो, आप जरूर कमेंट के थ्रू बताएं और शेयर कीजिए, आप लाइक कीजिए। रिस्क मैनेजमेंट के बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करते रहें, लर्निंग के बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करते रहें। साथ में ये मंथ एंड आ गया है, तो प्रैक्टिस मंथ एंड वाली प्रैक्टिस जरूर करें, मंथ एंड की प्रैक्टिस मत भूलें। अगस्त के महीने में क्या कुछ घटा उसकी प्रैक्टिस जरूर करें। और अगर आपको समझ में नहीं आए कि क्या प्रैक्टिस करनी है तो ये सीरीज आपके काम आएगी। इस सीरीज को देखिए, यहाँ पे वीकेंड प्रैक्टिस भी, डे एंड प्रैक्टिस, सारी चीजें शेयर कर रखी है। तो मंथ एंड प्रैक्टिस भी उसी तरीके से आपको करनी है। And thank you, thank you for watching the video.